क्या आप सीताफल के फूल के पकौड़े खाए हैं? शायद आप इसका नाम पहली बार सुन रहे होंगे, लेकिन हमारे यहाँ ये बहुत फेमस है। ये पकौड़े इतने टेस्टी लगते हैं ना कि इसके आगे सारे पकौड़े फीके लगने लगते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर सीताफल के फूल को अच्छी तरह साफ़ कर कर ले लिया है। इसके अंदर का भी अच्छी तरह साफ़ कर लीजिएगा क्योंकि इसमें कीड़े भी होते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है मसाले में जीरा, kalimirch, ढेर सारा लहसुन है, चार हरी मिर्च है। सारे मसाले का हम पेस्ट बना लेंगे। फिर क्या करेंगे कि यहाँ पर हमने लिया है बेसन। बेसन में हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। बेसन में हमने थोड़ा सा chawal ka aata भी मिक्स किया है। फिर डाल देंगे अजवाइन और कलौंजी। तो chawal ka aata डालने से क्या होता है कि थोड़ी सी कुरकुरी बनती है। फिर थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे कलर के लिए और जो हमने मसाला तैयार किया था वो मसाला डाल देंगे। मसाले को डालकर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे। अगर आपके घर में सीताफल का पौधा होगा तो आपको पता ही होगा कि सीताफल के फूल के पकौड़े कितने टेस्टी बनते हैं। सीताफल को कोहड़ा या फिर कद्दू भी बोला जाता है। अगर आपके घर में सीताफल का पौधा नहीं है तो आप मार्केट में भी सीताफल के फूल खरीद सकते हैं, आसानी से मिल जाते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, इसका रेसिपी बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमारा बैटर लगभग तैयार हो गया है। थोड़ा सा इसे हम अच्छी तरह मिला लेंगे। थोड़ा सा मसाला कम लग रहा था, थोड़ा सा और डाल देते हैं। डालकर इसे हम मिक्स कर लेंगे। हमारा बैटर रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। और इतना ही गाढ़ा रखना है। फिर हम क्या करेंगे कि फूल लेंगे और फूल को हम ऐसे ही पकड़ेंगे, इसे खोलेंगे नहीं। अब इसे हम बेसन में डिप करेंगे। बेसन का घोल जो तैयार किया है उसमें ऐसे डिप कर लेंगे और थोड़ा सा बेसन जो है वैसे साइड में कर देंगे ताकि एक्स्ट्रा बेसन जो है वो निकल जाए, क्योंकि ज़्यादा बेसन इसमें रहता है तो सिर्फ बेसन का टेस्ट आता है। फिर हम पैन को गैस पर रखेंगे और पैन में हम डालेंगे सरसों का तेल। सरसों का तेल डालकर चारों तरफ अच्छी तरह फैला लेंगे। हमारा तेल भी अच्छी तरह गर्म हो गया है तो हम सारे पकौड़े अब जल्दी से बना लेते हैं। तो एक एक करके सारे पकौड़े को हम तवे पर रख देंगे। आप इसकी जगह लोहे के तवे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसे डायरेक्ट फ्राई भी कर सकते हैं। फ्राई करने से क्या होता है कि ज़्यादा ऑयली ऑयली लगने लगता है। ऐसे भी तेल ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। अगर अपने सेहत का ध्यान रखना है तो तवे पर ही बनाकर खाइए। और तवे का सच बताएं तो फ्राई करने से तवे पर का ही अच्छा लगता है। तो ये चिपक गया था तो इसे कट कर लेते हैं। कट करके इसे हम पलट लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, पलट कर थोड़ा थोड़ा साइड में तेल डाल देंगे ताकि ये अच्छी तरह फ्राई हो जाए, नीचे से भी अच्छी तरह सिक जाए।
ये लीजिए, हमारे पकौड़े बन गए हैं लगभग। आप इसे दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं या फिर आप इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं। ये रोटी के साथ मत खाइएगा क्योंकि रोटी के साथ अच्छे नहीं लगते हैं। तो अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। देखिए कितने यम्मी लग रहे हैं देखने में। तो इसे हम बाहर निकालेंगे और सेम ऐसे ही हम सारे पकौड़े बना लेंगे। तो आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपके पास फूल है तो, अगर नहीं है तो आप मार्केट से मंगवा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।